स्वागत है आपका मेरे चैनल Commerce Guruji पर। और जो हमारा चैप्टर चल रहा था dissolution of a partnership firm, last video में हमने क्वेश्चन नंबर 28 तक कर लिए थे और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 29, 28 बी। 28 बी कह रहा है आपको इसमें क्या करना है, जर्नल एंट्रीज पास करनी है, लेजर अकाउंट बनाना है। तो सबसे पहले तो आप रियलाइजेशन अकाउंट बनाओगे और एंट्रीज पास कर लोगे इजीली। तो मैं आपके साथ सबसे पहले रियलाइजेशन अकाउंट बनाता हूँ, उसके बाद एंट्रीज में समझा दूंगा। रियलाइजेशन अकाउंट क्या होता है sir? Particular amount, particular amount, debit side, credit side. सबसे पहले सारी एसेट्स को क्रेडिट साइड में डालो और सारी लायबिलिटी को, सारी एसेट्स को डेबिट साइड में डालो और सारी लायबिलिटी को क्रेडिट साइड में डालो। ओके, पहले बात आती है एसेट्स। डेबिट में डालेंगे एसेट्स टू डेप्टर्स बीस हज़ार, प्रोविज़न बाई साइड डालेंगे बाय प्रोविज़न बारह सौ, टू स्टॉक चालीस हज़ार, टू शेयर्स आएंगे लिमिटेड के तीस हज़ार, मोटर कार पचहत्तर हज़ार, प्लांट अस्सी हज़ार। ओके, उसके बाद लाइबिलिटीज़ में आता है तो लाइबिलिटीज़ डालेंगे क्रेडिट साइड में बाय बैंक ओवरड्राफ्ट बारह हज़ार, क्रेडिटर सत्तर हज़ार, मिसेस पी लोन पच्चीस हज़ार आठ सौ। क्लियर है? अब एक एक करके एडजस्टमेंट समझेंगे। फर्म डिसॉल्व हुई और ऐसे ऐसे हुआ है, जो एसेट रियलाइज हुई है एज फॉलोज, डेप्टर पंद्रह हज़ार के और प्लांट तीस परसेंट डिस्काउंट के साथ। तो ये एसेट जो रियलाइज हुई है ये बाई बैंक ब्रैकेट में एसेट रियलाइज क्रेडिट साइड में जाएगा, डेटर्स पंद्रह हज़ार और प्लांट तीस परसेंट कम, प्लांट था अस्सी हज़ार का, अस्सी हज़ार का तीस परसेंट होगा चौबीस हज़ार और अस्सी हज़ार में से चौबीस हज़ार माइनस करूँगा तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड बचेगा, यानी प्लांट कितने का सेल हुआ है, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का। स्टॉक वाज वैल्यूड एट छत्तीस हज़ार, स्टॉक की वैल्यू कितनी हो गई छत्तीस हज़ार और ये छत्तीस हज़ार पी और क्यू ने बराबर ले लिया, यानी कि उन्होंने स्टॉक का टेक ओवर कर लिया। तो क्रेडिट साइड में आएगा बाय पीस कैपिटल अठारह हज़ार, क्योंकि आधा आधा लिया है, बाय पीस कैपिटल अठारह हज़ार ब्रैकेट में स्टॉक और बाय क्यूज कैपिटल अठारह हज़ार ब्रैकेट में स्टॉक। मार्केट वैल्यू जो थी शेयर की वो सोलह पर शेयर हो गई, यानी कि तीन हज़ार शेयर थे और सोलह पर शेयर, तो तीन हज़ार इंटू सोलह करेंगे तो अड़तालीस हज़ार हो जाएगा। आधे शेयर्स तो सोल्ड कर दिए मार्केट में और आधे शेयर पी और क्यू ने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में ले लिए, तो आधे सेल करें यानी कि तीन हज़ार इंटू सिक्सटीन और इसके आधे सेल कर दिए, यानी कि चौबीस हज़ार तो मार्केट में बेच दिए। तो बाय बैंक्स ब्रैकेट में स्टॉक या फिर शेयर कितना चौबीस हज़ार, और आधा बचा, आधा किसने लिया पी और क्यू ने profit sharing ratio. Profit sharing ratio कितना था, थ्री और टू था, तीसरे का तो लेंगे ही नहीं क्योंकि पी और क्यू ने लिया है। तो आप क्या करोगे, चौबीस हज़ार को किस रेशियो में बांट दोगे, थ्री रेशियो फाइव में बांट दोगे, तो पी में डालोगे बाय पीस कैपिटल चौदह हज़ार चार सौ और बाय क्यूज कैपिटल नौ हज़ार छः सौ। उसके बाद कह रहा है कि कैटर फॉर पचास हज़ार टुक ओवर मोटर कार, एक कैटर जिसका वैल्यू पचास हज़ार के लिए उसने मोटर कार ले लिया और बाकी जो बचा कैसा वो दो परसेंट पर डिस्काउंट। क्रेडिटर्स ने पचास हज़ार के लिए मोटर कार ले ली, इसका तो कोई ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, लेकिन जो बचा पैसा कितना क्रेडिटर्स था सर, सत्तर हज़ार थे, पचास हज़ार चले गए, कितने बचे बीस हज़ार। बीस हज़ार का जो पेमेंट किया है वो दो परसेंट डिस्काउंट के साथ किया है, तो बीस हज़ार का दो परसेंट होता है चार सौ, बीस हज़ार में से चार सौ माइनस करोगे तो उन्नीस हज़ार छः सौ, डेबिट साइड में आएंगे टू बैंक ब्रैकेट में क्रेडिटर्स उन्नीस हज़ार छः सौ। उसके बाद एक्सपेंसेस ऑफ रिलायजेशन दे रखा है सिक्स थाउजेंड, ये भी आपका डेबिट साइड में जाएगा टू बैंक ब्रैकेट में रियलाइजेशन एक्सपेंसेस सिक्स थाउजेंड। उसके बाद पी एग्री हो गया अपनी वाइफ का लोन पेड करने के लिए, तो इसका भी आपका टू पीस कैपिटल ब्रैकेट में लोन पच्चीस हज़ार आठ सौ का लोन था। ओवरड्राफ्ट बारह हज़ार पेमेंट करेंगे तो टू बैंक ब्रैकेट में बैंक ओवरड्राफ्ट बारह हज़ार। तो इतना करने के बाद ये जो मैंने रिवैल्यूएशन रिलायजेशन बनाया, सॉरी, ये देखिए अब आपको दिख रहा होगा रियलाइजेशन है ना, ये चीज़ें हमने डाली। पहले हमने डेटर्स डाला था, stock, shares, motor car, plant, फिर हमने प्रोविज़न डाला था बैंक ओवरड्राफ्ट, क्रेडिटर और पी लोन। अब बात आई रिलायंस की, तो हमने डेप्टर, प्लांट, पी ने पी ने स्टॉक लिया था, क्यू ने लिया था, फिर शेयर सेल करे थे, फिर कुछ शेयर पी और क्यू ने लिए थे, ऐसे ही यहाँ पेमेंट करा। अब क्या करोगे, जब आप इस साइड का सारा टोटल करोगे तो आएगा आपका तीन लाख आठ हज़ार चार सौ और इस साइड का सारा टोटल करोगे तो आएगा आपका two lakh sixty four thousand. तो तीन लाख आठ हज़ार चार सौ में से two lakh sixty four thousand को माइनस करोगे तो आपका लॉस ऑन रियलाइजेशन आएगा चार लाख चवालीस हज़ार, four lakh forty four thousand. Four lakh forty four thousand को तीनों पार्टनर में थ्री टू वन में बांट देंगे तो आंसर आएगा पी का दो लाख दो लाख बाईस सौ, सॉरी ये है चौदह हज़ार आठ सौ और सात हज़ार चार सौ। यहाँ देख सकते हो आपका आ, ये रहा चवालीस हज़ार चार सौ है, चवालीस हज़ार चार सौ को बांटा है तो बाईस हज़ार दो सौ, चौदह हज़ार आठ सौ और सात हज़ार चार सौ, है ना। अब इसका बनाएंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। अगर बात आती है सर एंट्री की, तो मैं एंट्री आपको बता दूं एंट्री कैसे बनती है बेटा अकाउंट। तो देखो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कितने पार्टनर हैं, तीन पार्टनर के हिसाब से बनेगा पी क्यू आर। ओके, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर। तो सबसे पहले क्या करेंगे, particular P Q R, particular P Q R, एक डेबिट साइड और एक क्रेडिट साइड। सबसे पहले यहाँ देखिए, यहाँ तीनों की कैपिटल डालेंगे बाई में, बाय बैलेंस एक लाख बीस हज़ार, नाइन्टी फाइव थाउजेंड और फाइव थाउजेंड। उसके बाद यहाँ एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस दे रखा है, डेबिट साइड में जाएगा, एट्टी फोर थाउजेंड को इस रेशियो में बांट देंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा forty two thousand, पी को 28,000, क्यू को और 14,000 आर को। आपको मालूम है रियलाइजेशन में लॉस हुआ था पी क्यू आर को, तो पी में 22,200, क्यू में 14,800 और आर में 7,400, ये भी उनके डेबिट साइड में जाएगा। अब बात करी जाए रियलाइजेशन की, तो रियलाइजेशन में आप देखेंगे कि पी ने लोन का पेमेंट किया 25,800, तो ये बाय में डाल दो, बाय बाय रियलाइजेशन, और पी ने 25,800 का पेमेंट करा। यहाँ पी और क्यू ने शेयर्स लिए, स्टॉक लिया था और यहाँ शेयर्स लिए थे, तो ये बांट दिया, बस इतना ही किया। अब हम करेंगे बैलेंस, इसको जोड़ोगे और इस अमाउंट से जब माइनस करोगे तो फाइनल पेमेंट पी का बनेगा 49,200। इसको जोड़ोगे और इस अमाउंट से माइनस करोगे तो इसका बनेगा 24,600। लेकिन आर को पेमेंट और करना पड़ेगा, पैसा लाना पड़ेगा कितना, 16,400। यहाँ आप देख सकते हो आंसर में आर सोलह हज़ार चार सौ रुपये लाएगा, पी को 49,200 देने और क्यू को 24,600। अब बनाते हैं हम बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट बनाते हैं। बैंक अकाउंट का फॉर्मेट है debit side, credit side, particular amount, particular amount, और बैंक का रूल क्या है, है ना। अब आपके पास जो आ रहा है उसे डेबिट कर दो और जा रहा है उसे क्रेडिट कर दो। सबसे पहले बैंक को क्या करना है, पी का फाइनल पेमेंट कितना बनना है 49,200, बाई साइड में डालेंगे सी आर में। क्यू का कितना बनना है 24,600, बाई साइड में डालेंगे। उसके बाद क्रेडिटर का पेमेंट किया था 20,000 का, 2% डिस्काउंट उन्नीस हज़ार छः सौ, बाई साइड में डालेंगे। रिलायजेशन एक्सपेंसेस का पेमेंट 6,000, ये भी। बैंक ओवरड्राफ्ट 12,000, ये भी। ये सारी चीज़ तो हमने डाल दी सी आर साइड में। यहाँ देखिए ये जो आपने पेमेंट करा, पी का, क्यू का, क्रेडिटर्स का, रिलायजेशन एक्सपेंसेस का और बैंक ओवरड्राफ्ट का। बात आती है आपकी डेबिट साइड में, तो आर को सोलह हज़ार चार सौ पे और लाने हैं। उसके बाद रिलायजेशन में आपको ये 71,000 एसेट रियलाइज हुई थी। कौन कौन सी एसेट रियलाइज हुई थी, डेप्टर्स और प्लांट हुआ था। उसके बाद शेयर्स जो 24,000 के हाफ ले लिया था। तो अब जब आप इस साइड का टोटल करोगे और इस साइड का टोटल करोगे तो दोनों साइड का टोटल आएगा आपका 1,11,400। आंसर को आप मैच भी कर सकते हो, 1,11,400 आपका आंसर बिल्कुल सही है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आज हमने क्वेश्चन नंबर 28 बी कर लिया। वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो, क्वेश्चन में कोई डाउट हो, आप मुझे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और मेरे अबाउट सेक्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ जाके आप कनेक्ट हो सकते हो।